नमस्कार, BOLE BHARAT देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अभिजीत। इस वक्त बड़ी खबर Buxar से आ रही है। Buxar के अंसारी गांव में छह लोगों की संदेहास्पद मौत हो गई है, लेकिन स्थानीय लोगों का कहना है कि ये मौतें शराब पीने से हुई है। जी हां, शराबबंदी वाले बिहार में छह लोगों की मौत फिर से जहरीली शराब पीने से हो गई। बताया जा रहा है कि ये लोग कहीं पार्टी कर रहे थे और उसके बाद अचानक एक एक कर छह लोगों की मौत हो गई। हालांकि दो और लोग हैं जिनका इलाज चल रहा है। इससे पहले भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के गृह जिले Nalanda में तेरह लोगों की मौत हुई थी जहरीली शराब से। सर, सरकार की काफी किरकिरी हुई थी। नीतीश कुमार पर सवाल खड़े हुए थे। बिहार की शराबबंदी पर सभी पार्टियों ने सवाल खड़े किए थे, लेकिन उसके बाद भी यह सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। अब Buxar में जहरीली शराब पीने से छह लोगों की मौत हो गई है और दो लोग अब भी जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं। आइए हम आपको दिखाते हैं क्या है पूरा मामला।
अब हमारा भाई गुजरा हुआ, हमारे तालाब पर छापेमारी हो रहा है और तीन महीना में तीन बार छापेमारी हुआ है और एक बार भी प्रशासन का हाथ में कुछ नहीं मिला।
अब बताइए कुछ नहीं मिला।
हम शराब नहीं बेच रहा, हमारे पास प्रशासन आ रहा है और जो बेच रहा है वहाँ नहीं जा रहा है। वाह जी वाह, किसके कहने पे?
यानी प्रशासन, पुलिस प्रशासन मिली हुई है।
एकदम मिली हुई है, नहीं मिली है तो बेच बिक कैसे रहा है, कैसे बिक रहा है?
दारू तो बंद होनी चाहिए बिहार में, कहाँ से बिक रहा है?
दारू के लिए इतना हंगामा हो रहा है, फिर भी सर दारू बिक रहा है।
सर कुछ लोग अस्पताल में भी हैं।
तीन लोग अभी अस्पताल में हैं।
का लगता ई माने ई कैसे शराब बिकत हुए?
जहरीला शराब के चलते।
जहरीला शराब से मौत हो गई।
हाँ, भाई रहा हमारे छोट भाई मिंकू।
और भाई रहल हनी? का नाम हटुए? बड़ा तेज तरार लइका रहल हनी।
मिंकू सिंह।
हाँ,
हाँ हाँ।
कैसे ई का घटना हो गइल है रोरा कैसे?
तो वह नो मैंने कहा नशा रहा है, हमने का मना करते हैं फिर भी ना मानत रहा।
अच्छा, ई कहाँ से शराब आवत रहे रोरा?
अरे गाँव में से हर रोज पियत रहल हन।
शराब ई के जानता कहाँ से, तो हमने तो हम तो खुद शराब के खिलाफ है।
गाँव ही में बेचाता?
हाँ
हाँ, हर रोज पियत रहल हलो।
अच्छा, एकरा में पांच आदमी का हाँ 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 हाँ।
जी। पोखरा पर सर रहत रहे यहाँ के, मान ली पोखरा पे यहाँ के रहत नहीं, अब कहाँ जाई के पी लेनी कैसे, तब हमनी के पूछबो करनी जा नहीं पियले, ले जाके ट्रीटमेंट भी करे नहीं जा।
तो रौरे गांव के पांच आदमी के मौत हो गइल बटुए
हाँ,
मान ली कि हमनी के तो साथे एक आदमी के अपना घर के यहाँ के
इस मामला में।
लेकिन भैया प्रशासन इतना एक्टिव बा फिर भी
बने।
कुछ नहीं खाया
शराब
तो
कल से कुछ
आवत।
सर अच्छा ही बताई कि कहाँ से इनका मिल गई, कैसे ही पी लियल है रउए बताई,
नहीं खाया प्रशासन अभी तक नहीं खाया अभी रोड पर भी मिलल प्रशासन।
जी
कहीं ना कहीं जरूर कहीं
कल शाम से घटना हुआ, अभी तक प्रशासन कुछ नहीं खाया।
जी।
मंगैले बनाई।
प्रशासन खुद करवले भी तो प्रशासन आई क्या? प्रशासन बचवावत या
मान ली कि।
शराब जब
के बा सर ऊपर से जब नाकाबंदी बा, अब मान के चली कि एजा कैसे मिल जाता ई सब आदमी कहाँ से पी लेला दारू?
हाँ, प्रशासन के बिना प्रशासन कैसे हो जीरवा? तो कैसे ये बचा जाता गाँव में खुला खुला क्यों लोग पी के घुमाते रहे प्रशासन चाहे इतना पकड़ ली।
कहीं से ना कहीं से मिलल है तबे तो पियले बड़े, कहीं से ना कहीं से सर मान ली
हाँ हाँ कहीं ना कहीं
आ दू किलोमीटर पर थाना बा, थाना के
कि
शपथ दिया गई सरपंच के मुखिया के
जानकारी ना होई।
हाँ।
हाँ।
क्या कह लिए उन्हें खबर देते प्रशासन के सब मिली भगत भाई में सबके।
हाँ।
मान ली कि जब दारू बंदी बा तो बिना प्रशासन के कैसे एजा मिल गई लोग के?
हाँ।
कहाँ से जाई के इनका भेटा गई रुए बताई।
हाँ। सही बात बा।
जी।
अच्छा ई ई बताई
जब चौकीदार दिन भर ये घुमाता रहे
ना ना सर, रउआ पोखरा के इंक्वायरी कोई कुछ न रउआ मिलल कुछ न रउआ मिलल अब बताई कि पुलिस झूठो के कुछ काल गइला कोनो ब्लेम करे।
कि ई माने ना, कुछ हो जाना मिलल ना, कुछ ना मिलल। जी।
कहे के मतलब बिना ओकरा के दारू कहाँ से आ गई?
जी।
का जे बनिया बा
मान के चली ई पोखरा पर रहत रहे।
अच्छा, एगो भाई जी बात बताई जैसन
रउआ
नहरिया नहरिया
सूचना मिलता है, जैसन सूचना मिलता कि ई दारू जौन
अच्छा पुलिस तो
अरे जहाँ
बटुए,
जी।
भइल बा मर्डर
तवन बाहर से स्प्रिट मंगा के पियल गइल बटुए।
सर, ई तो हमनी के जानकारी नहीं खी, तो मान ली कि घर के बाड़े ही थोड़ा बहुत लेत रहे।
हाँ। हाँ।
ठीक बा, पोखरा पर रहत रहे, पोखरा देखिए लेनी इनकर दाना दुनी रउआ उजा मिलल है, पोखरा के दाना, मछली के दाना सर, और ई तरह कुछ ना मिलल है।
हाँ। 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 बस इहे मिलल। ना कुछ ना।
तो मान ली कि कहाँ से पीले बड़े इहो ना बता पहले, एक बैग पेट में इनका दर्द भइल लेके गनी जा हमनी के अनुमंडल में।
कब बजे रात का घटना है?
नौ बजे के सर ह।
अच्छा।
जी, पता चलल।
तो अनुमंडल अस्पताल में का भइल?
जी, अनुमंडल में पेट में दर्द रहे सर, पानी उनी चढ़ल एक बाद यहाँ के।
हाँ।
अच्छा
एक बाद यहाँ
रेफर कर दिहलस।
पुलिस तो कहती है पुलिस तो कहती है कि शराब पिए के कोनो मामला नहीं।
जी, तब तो मान के चली कि तो इहो नहीं खन बतैले कि कोनो शराब पिए के मामला बा।
तो कैसे बुझल कि
कौन चीज के मामला बा
तब कहे के
शराब से
पुलिस इहो बताओ पुलिस इहो बताओ कौन चीज के मामला बा?
मतलब कैसे मर गेले एक बैग
हाँ।
हैं?
तो पांच आदमी कैसे मर गए चलते फिरते कैसे
चार पांच आदमी मरल बना
हाँ हाँ
मरले पांच आदमी कैसे मारा
मरा कैसे पुलिस मामला नहीं कहता।
हाँ
हाँ।
ई शराब से ही मौत
शराबे से मरल बा पुलिस के, वो पुलिस के लापरवाही से।
लापरवाही से।
हाँ, खासकर मुरार थाना के।
पूरा थाना राउ, राउ, राउरी भाई रहल हाँ अपन खास अ, का नाम पड़ी राउर?
हाँ। हाँ भाई रहा हमार खास भाई हमारा से छोट सागा हमारा बात दी है हमारे हमारे डी के सी डी के सी सब कहला हमारा के।
पूरा नाम बता दी घर?
धर्मेंद्र कुमार सिंह। अंसारी।
तो आपने देखा कि किस तरह से Buxar के लोग आक्रोशित हैं। साफ तौर पर लोगों का कहना है कि कहीं भी शराबबंदी नहीं है। जो लोग शराब का कारोबार करते हैं, जो लोग शराब बेचते हैं, उन्हें पुलिस प्रशासन कुछ नहीं कहती, बल्कि उन्हें सहयोग ही करती है। बाकी जो लोग निर्दोष हैं उन पर पुलिस का शिकंजा कसता है, उन पर छापेमारी होती है, उन्हें गिरफ्तार किया जाता है, लेकिन शराब कारोबारियों को पुलिस छूती भी नहीं है। तो बड़ा सवाल है, एक बार फिर से बिहार में आधा दर्जन लोगों की मौत हो गई है, वो भी जहरीली शराब से, शराबबंदी वाले बिहार में। अब देखना होगा कि इस पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का क्या कुछ एक्शन होता है। हालांकि हर बार की तरह इस बार भी Buxar में मौत के बाद फिर प्रशासन जागेगी, तुरंत छापेमारियां होगी, कॉम्बिंग ऑपरेशन चलाया जाएगा, कुछ लोगों की गिरफ्तारियां होगी, उसके बाद फिर फाइल क्लोज, जैसा दूसरे कांडों में होता रहा है।
लेकिन आखिर कब, कब तक बिहार में ये मौतों का सिलसिला जारी रहेगा? इस पर बिहार सरकार को, खासकर नीतीश कुमार को संज्ञान लेने की जरूरत है और एक ठोस कदम उठाने की जरूरत है। बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए आप बने रहिए BOLE BHARAT के साथ। और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, हमारे फेसबुक पेज को लाइक कर दें ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।